class 9th के सभी विद्यार्थी ध्यान दें, आज की इस क्लास में MP board की तरफ से 2025 का आपका इंग्लिश का जो ब्लूप्रिंट जारी किया गया है उसको हम पढ़ेंगे। तो ये ब्लूप्रिंट MP board की तरफ से आपको दिया गया है केवल इसीलिए कि जो एग्ज़ाम की तैयारी है वो आपको इसी के अकॉर्डिंग ही करनी है। इसको पहले आपको अच्छे से समझना है, इसके बाद ही आप एग्ज़ाम के लिए जो अपने के जो लेसन दिए गए हैं उनको आपको इसी के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो ये यहाँ पे ये आपका 75 नंबर का रहेगा और यूनिट्स सब्जेक्ट मैटर आपको दिया गया है और unit wise allotment of marks भी दिया गया है और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपके एक एक नंबर के। और यहाँ पे ये जो यूनिट वाइज अलॉटमेंट आपको दिया गया है, इसमें आपकी जो यूनिट है उनको यहाँ पे अंक दिए गए हैं, बांटा है उनको कि कितने अंक के आएंगे आपके क्वेश्चन इसमें से। और number of question mark wise दिया गया है, 2 नंबर, 3 नंबर, 4, 5 नंबर। और क्वेश्चन जो टोटल प्रश्न की संख्या है वो भी आपको दी गई है यहाँ पे। तो पहला है सेक्शन ए आपका 10 मार्क्स का, जिसमें आपको रीडिंग के क्वेश्चन आएंगे। तो पहला क्वेश्चन है अनसीन पैसेज, 5 नंबर का रहेगा ये पैसेज आपका, जिसमें से आपके एक एक नंबर के ऑब्जेक्टिव आएंगे 5। कितने आएंगे? 5 ऑब्जेक्टिव आएंगे आपके एक एक नंबर के पैसेज में से। और 2 नंबर का आपको नहीं पढ़ना है, 3 का भी नहीं पढ़ना है, और ना ही 4 नंबर का और ना ही 5 नंबर का, केवल ऑब्जेक्टिव ही करने हैं आपको पैसेज में से। तो ये आपका यहाँ पे एक प्रश्न होगा इसमें से, पैसेज पढ़े केवल इसमें से। दूसरा क्वेश्चन है अनसीन पैसेज, तो ये भी आपका 5 नंबर का रहेगा। इसमें से भी आपको 5 ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेंगे, केवल पैसेज पढ़ना है, पैसेज में से ही आपको 5 प्रश्न देखने को मिलेंगे, एक एक नंबर के 5 ऑब्जेक्टिव आएंगे। बाकी जो 2 नंबर है, 3 नंबर, 4 और 5 को आपको नहीं पढ़ना है। सेक्शन बी आपका 16 मार्क्स का दिया गया है, जिसमें राइट, राइटिंग दी गई है आपको। तो तीसरा जो क्वेश्चन है इसमें नोट मेकिंग है, टाइटल प्लस नोट्स है, तो एक टाइटल लिखना है और आपको नोट्स भी लिखना है। तो 4 नंबर का है, 1 नंबर आपको टाइटल का मिलेगा और 3 नंबर आपको नोट्स के मिलेंगे। तो इसमें से ऑब्जेक्टिव नहीं पढ़ना है, ना ही 2 नंबर का प्रश्न, ना ही 3 नंबर का, केवल 4 नंबर का एक प्रश्न पढ़ना है। इस तरह से कुल आपका प्रश्न एक आपसे पूछा जाएगा।
अगला है आपका letter writing, formal informal letter, तो ये भी चार नंबर का है। तो सभी जानते हैं लेटर में कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होते हैं, ना ही दो नंबर का क्वेश्चन लिखना, सॉरी आंसर लिखना होता है, ना ही तीन नंबर का। ये केवल चार नंबर का आपसे एक लेटर पूछा जाता है। और इस तरह से प्रश्न की संख्या एक रहेगी। तो इसमें से आप लेटर और एप्लीकेशन को पढ़ें, हर साल एग्जाम में पूछी जाती है आपसे, तो अच्छे से आप इनको कंप्लीट करें। Long composition, easy article, paragraph, तो आपको यहाँ पे इसमें से निबंध आएगा, आर्टिकल और पैराग्राफ, ये इतने आपको इसमें से कंप्लीट करने हैं पाँच नंबर का। पाँच नंबर इसको दिए गए हैं, तो आपका जो निबंध है वो भी पाँच नंबर का रहेगा, या फिर एक आर्टिकल या फिर एक पैराग्राफ। तो जितने भी आर्टिकल पैराग्राफ है सभी को आप कंप्लीट कर लें, और बाकी जो प्रश्न हैं उनको आपको नहीं पढ़ने हैं। दो नंबर, तीन नंबर, चार वाले भी नहीं पढ़ने हैं, केवल पाँच नंबर का एक प्रश्न आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में। तो जो पाँच नंबर में पूछे जाते हैं उन्हीं प्रश्नों को पढ़ना है। तो अभी मैंने बताया है आपको कि एक निबंध, आर्टिकल या पैराग्राफ ये आप कंप्लीट करें केवल, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है। अगला है पिक्चर गाइडेड कॉम्पोजिशन, तो ये आपका तीन नंबर का रहेगा, सॉरी कॉम्पोजिशन है ये आपका। तो यहाँ पे आपको तीन नंबर दिए गए हैं, तो इसमें से ऑब्जेक्टिव भी नहीं आएंगे, ना ही दो नंबर में कुछ आएगा। और आपको यहाँ पे तीन नंबर का एक प्रश्न आपसे पूछा जाएगा इसमें से, तो तीन नंबर में पूछे जाने वाले प्रश्नों को पढ़े केवल, बाकी प्रश्नों को आपको नहीं पढ़ना है। और ये चार नंबर वाला भी नहीं पढ़ना है और पाँच नंबर वाला भी नहीं पढ़ना है। अगला है सेक्शन सी, दस नंबर का रहेगा, ग्रामर है जिसमें आपकी, तो फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे आपके पाँच नंबर के, तो इसमें से आपके ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे ये, तो पाँच आएंगे आपके एक एक नंबर के, पाँच आपको देखने को मिलेंगे प्रश्न। तो fill in the blanks complete करें आप, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है इसमें से। तो समझ में आ रहा, अ, समझ में आया होगा आपको कि जो ब्लूप्रिंट है वो आपके लिए किस तरह से महत्वपूर्ण है। केवल इसमें से फिल इन द ब्लैंक्स पढ़े, बाकी दो तीन नंबर चार नंबर वाले नहीं पढ़ने हैं। अगर बिना ब्लूप्रिंट की सहायता से आप ऐसे ही पढ़ेंगे प्रश्नों को तो इससे आपका टाइम भी बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा और जो एग्ज़ाम की तैयारी है उसमें आप पीछे रह जाएंगे। तो इसी के अकॉर्डिंग करें, ये आपके लिए बहुत ही काम का है।
बड़े अगले प्रश्न की ओर। आठवां है do as directed, तो ये आपका पाँच नंबर का है। तो इसमें से जो आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे वो पाँच रहेंगे एक एक अंक के। कितने रहेंगे? पाँच रहेंगे, पाँच प्रश्न एक एक अंक के, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है। सेक्शन डी है आपका टेक्स्ट बुक्स के जो क्वेश्चन आपके रहेंगे इसमें M C Qs from behave वाले, तो ये नौ नंबर वाला आपका चार अंक दिए गए हैं इसको, तो ऑब्जेक्टिव रहेंगे आपके चार नंबर के इसमें, यानी कि एक एक नंबर के ऑब्जेक्टिव आपसे पूछे जाएंगे, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है आपको। दसवां है आपका extract from prose from behave beehive, तो इसमें से जो आपके रहेंगे ए और बी वाले रहेंगे, यानी कि जो दसवां प्रश्न है वो ए नंबर और बी नंबर के जैसा आपसे पूछा जाएगा, तो छः नंबर के हैं, तीन तीन नंबर के ऑब्जेक्टिव आपके इसमें से रहेंगे। तो इस तरह से कुल छः प्रश्न हो, छः अंक हो जाएंगे आपके। तो जो सही ऑब्जेक्टिव है वो एक एक अंक में आपसे पूछे जाएंगे, छः रहेंगे इसमें से, तीन प्लस तीन यानी कि छः, बाकी को आपको नहीं पढ़ना है। ये यहाँ पे ए बी रहेगी आपके प्रश्नों की संख्या। अगला है आपका ग्यारहवा short answer type question from beehive, तो ये आपका बारह नंबर का है, तो इसमें से ऑब्जेक्टिव नहीं पढ़ने हैं आपको। यहाँ पे दो दो नंबर के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तो छह प्रश्न आएंगे आपके दो दो नंबर के। कितने आएंगे? छह प्रश्न आपको पढ़ने हैं इसमें से दो दो नंबर की, तो अच्छे से कंप्लीट करें, बाकी प्रश्नों को आपको नहीं पढ़ना है, केवल दो नंबर में पूछे जाते हैं, ऐसे ही प्रश्नों को पढ़ें। अगला प्रश्न है short answer type question from poetry, तो आपसे पोएट्री में से चार नंबर दिए गए हैं, इसको ऑब्जेक्टिव नहीं आएंगे, दो दो नंबर के दो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। कितने? दो दो नंबर के दो प्रश्न आपको इसमें से कंप्लीट करना है, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है। अगला है आपका जो, सॉरी मैंने यहाँ पे भर दिया इसको, ये आपका तेरहवा है short answer type question from movements, तो ये आपका चार नंबर का रहेगा, ऑब्जेक्टिव नहीं आएंगे, केवल दो नंबर के दो प्रश्न आएंगे आपके, दो नंबर के दो प्रश्न, तो उन्हीं को आपको पढ़ना है, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है। चौदह प्रश्न है long answer type question from prose behave beehive, तो ये आपका तीन नंबर का रहेगा, तो वस्तुनिष्ठ नहीं पढ़ने हैं यानी कि ऑब्जेक्टिव, और दो नंबर वाला प्रश्न भी नहीं पढ़ना है, केवल तीन नंबर का एक प्रश्न आपको इसमें से पढ़ना है।
ऐसे प्रश्नों को पढ़ना है जो तीन नंबर में पूछे जाते हैं। तो इसमें से क्वेश्चन है आपके जो पिचहत्तर शब्दों में आपको लिखना है, बाकी को नहीं पढ़ना है। पंद्रवा भी आपका इसी तरह का रहेगा, तो ये आपका तीन नंबर का है। इसमें से भी ऑब्जेक्टिव नहीं पढ़ने हैं, दो नंबर वाले नहीं पढ़ने हैं, केवल तीन नंबर में पूछे गए प्रश्नों को ही पढ़ना है, बाकी प्रश्नों को नहीं पढ़ना है। आपका अंतिम है long answer type question from movements, तो ये वाला भी आपका तीन नंबर का रहेगा, ये भी तीन नंबर वाला है, तो बाकी प्रश्नों को इसमें से आपको नहीं पढ़ना है, केवल तीन नंबर में पूछा गया प्रश्न ही आपको पढ़ना है यहाँ से। तो थोड़ा छोटा कर देती हूँ, देख सकते हैं कि किस तरह से आपको पढ़ना है।